Hello everyone, welcome to Kauser classes. आज की इस वीडियो में हम देखेंगे N I U S twelfth class data entry का जो क्वेश्चन पेपर होता है वो कैसा आता है, और आज के इस वीडियो में हम सॉल्व क्वेश्चन पेपर देखेंगे, मतलब किस टाइप के क्वेश्चन आपसे पूछे जाते हैं, कैसे आपको उनके आंसरिंग करनी है, प्लस कितने मार्क्स आपको इसमें पास होने के लिए चाहिए। तो सबसे पहले आपका इसका जो प्रैक्टिकल होता है वो होता है सिक्सटी मार्क्स का। सिक्सटी में से अगर आपको प्रैक्टिकल में पास होना है तो कम से कम ट्वेंटी मार्क्स तो आपको लाने ही होंगे प्रैक्टिकल में, ठीक है। लेकिन बच्चों के आराम से थर्टी मार्क्स आ जाते हैं। बाकी आपका थ्योरी होता है फोर्टी मार्क्स का, इसमें से आपको इलेवन मार्क्स लाने होते हैं तभी आप थ्योरी में पास होते हो, ठीक है। तो आपको इनको अलग अलग पास करना होता है थ्योरी में एंड प्रैक्टिकल में। तो देखिए इसमें क्या करना होगा आपको, आपको सिर्फ और सिर्फ फोर्टी में से इलेवन मार्क्स लेकर आने हैं और वो आप बहुत आसानी से लेकर आ सकते हैं। यहाँ पर आप देख सकते हैं इसका क्वेश्चन पेपर कैसा होता है। ये देखिए यहाँ पर इसके क्वेश्चन पेपर में सबसे पहले आपको दिए जाएंगे कुछ फिल इन the blanks. यहाँ पर आपसे इनमें फिल करने के लिए आंसर्स आएंगे, ठीक है। यहाँ आपको इसके इस तरीके के आपके जितने भी क्वेश्चंस होंगे आप उनकी प्रैक्टिस करके जाइएगा। प्रीवियस ईयर के क्वेश्चंस पेपर में आप एक बार रीड कर लीजिए, उसमें क्या-क्या दिया हुआ है, किस टाइप के क्वेश्चंस पूछे गए हैं, वहाँ से उन फिल इन the blanks को करके, करके जाइए, रिपीट होते हैं क्वेश्चंस, ठीक है। Then उसके बाद में यहाँ से जैसे कि आप देख ही रहे हैं कि हमारे बताए हुए सभी क्वेश्चन आ रहे हैं, मैथ में भी एंड टेंथ की डाटा एंट्री में भी जो हमने बताया वही चीज़ यहाँ पर रिपीट हो रही है। तो ये इस तरीके के इंपॉर्टेंट क्वेश्चंस आपको जो है यहाँ पर फ्री में प्रोवाइड किए जा रहे हैं। आप यहाँ पर सॉल्व क्वेश्चन पेपर भी देख सकते हैं। अगर आपको इस तरीके की वीडियोस चाहिए तो चैनल को सब्सक्राइब कर लें, बेल आइकन को प्रेस कर लें और बाकी हर एक अपडेट आपको टाइम से यहाँ मिल ही जाता है। पर आप देख सकते हैं हमारा क्वेश्चन नंबर सेकंड जो है वो हमसे पूछा जाएगा। यहाँ पर हमसे पूछा जा रहा है सही और गलत, ठीक है। क्वेश्चन नंबर सेकंड में सही गलत, ये हमारे फाइव मार्क्स के हैं, यानी कि हमसे टेन क्वेश्चन पूछे जाएंगे। वो एक क्वेश्चन जो है वो हमारा हाफ मार्क्स का होगा, ठीक है। तो इस तरीके से आपसे क्वेश्चन पूछे गए हैं, यहाँ इसके आंसर हैं, सही है गलत है, इस तरीके से, ठीक है। यहाँ पर आंसर गिवन है, आप यहाँ से इसके आंसर देख सकते हैं। फिर उसके बाद में हमारा क्वेश्चन नंबर थ्री आ जाता है। ये हमारा टू मार्क्स का है, यानी कि आपको इन दोनों में से किसी, ये जो आपको तीन टॉपिक्स दिए हुए हैं इनमें से किन्हीं दो की आपको परिभाषा देनी है, मतलब बहुत शॉर्ट में, बहुत छोटे बीस वर्ड्स आपको यहाँ पर लिखने हैं, ठीक है, बीस से तीस वर्ड्स, बस इतने में ही आपको परिभाषा बतानी है। यहाँ पर थोड़ा सा लेंथ दे रखा है, आपको इतना लेंथी नहीं करना, ठीक है। फिर उसके बाद में हमारा क्वेश्चन नंबर फोर आ जाता है। क्वेश्चन नंबर फोर में आपको मिलते हैं पाँच क्वेश्चन और हर एक क्वेश्चन है आपका टू मार्क्स का, यानी कि टोटल आपको यहाँ पर मिलने वाले हैं टेन मार्क्स, ठीक है। यहाँ पर आपको कुछ बेसिक सी डेफिनेशन, यानी कि एक आपको यहाँ पर नोट लिखना है, ठीक है। यहाँ पर आपको जो लाइन चार्ट दिया हुआ है, ईमेल के घटक, ठीक है, ये सब इनपुट डिवाइस क्या होते हैं, ये सब चीज़ आपको यहाँ पर बतानी है। तो यहाँ पर आपको इनके आंसर मिल जाएंगे, आप इनके आंसर देखिए, स्क्रीनशॉट लीजिए और यहाँ से आप इनकी प्रिपरेशन कर लीजिए, ठीक है। यहाँ से आप इनके स्क्रीनशॉट ले सकते हैं, आप अच्छे से तैयारी कर सकते हैं। यहाँ से आप पढ़ सकते हैं किस टाइप के आपके क्वेश्चन पूछे जाते हैं, ठीक है।
चलिए देन उसके बाद में यहाँ पर भी इसके आंसर गिवन है। फिर हमारा क्वेश्चन नंबर फाइव यहाँ पर गिवन है हमें। इसमें से आपको क्या करना होगा कि प्रत्येक में दो अंतर स्पष्ट करिए। अब देखिए यहाँ पर आपको कितने क्वेश्चन गिवन है, यहाँ पर आपको क्वेश्चन नंबर फाइव के अंदर हमें कितने गिवन है, फाइव क्वेश्चंस गिवन है, ठीक है। फाइव क्वेश्चंस में से आपको फाइव ही अटैम्प्ट करने हैं, लेकिन दो दो आपको यहाँ पर जो है वो अंतर स्पष्ट करने हैं, ठीक है। तो यहाँ पर आपको यहाँ पर देख सकते हैं इतना इस तरीके से क्वेश्चन के मार्क्स दिए हुए हैं और यहाँ पर किस किस तरीके से आपको यहाँ पर इसके आंसरिंग करनी है वो भी आप यहाँ से देख सकते हैं, इसके स्क्रीनशॉट ले सकते हैं। उसके बाद में हमारा क्वेश्चन नंबर, ये इसके आंसरिंग ही है यहाँ पर क्वेश्चन नंबर फिर सिक्स आ जाता है। यहाँ पर आपसे पूरा क्वेश्चन पूछा जाएगा और उसका आपको आंसर देना होगा, ठीक है। यहाँ आप देख सकते हैं ये पूरा क्वेश्चन है आपका सिक्स मार्क्स का, इसमें आपसे पूरा पूरा क्वेश्चन आपसे पूछा जाएगा। हमारे फाइनली ट्वेल्थ क्लास में छः क्वेश्चन पूछे जाते हैं और ये फोर्टी मार्क्स के होते हैं। तो इस तरीके से आपको जो है इसके आंसर देने होते हैं। तो यहाँ से आप इसके स्क्रीनशॉट ले लीजिए, इसकी तैयारी कर लीजिए। तो चलिए फ्रेंड्स, आज की वीडियो में इतना ही, मिलेंगे नेक्स्ट वीडियो में। इलेवन मार्क्स आपको लेकर आने हैं, लेकिन एक चीज़ का याद रखना है आपको कि जब भी आप क्वेश्चन पेपर को करोगे तो जो क्वेश्चन आपको पहले आता है वो आपको करना है, फिर जो आपको फिफ्टी परसेंट आता है फिर आपको वो करना है, एंड then last में आपको वो क्वेश्चन करना है जिसका आंसर आपको नहीं आता, बना के लिख कर आएंगे, लेकिन पेपर खाली आपको नहीं छोड़ कर आना है, ठीक है। तो चलिए आज की वीडियो में इतना ही। All the best, thank you for watching.